जैहिन दोस्तों स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में रेलवे आर्पी अफ एक्जाम से डर्टे जीके एंड जनरल अवेर्नेस के टॉफ फिप्टे एंसी क्यों करेंगे तो दिखेगा पहला सवाल है कि भारत में कुल कितने उचने आले हैं देखे भारत में वरतमा में 25 उचने आले हैं ठीक है कितने उचने आले हैं तो 25 उचने आले हैं अगला सवाल देखेंगे कि माउंट वरेक्ट पर पहुंचने वाली पर भारती महिला को हुन है बचेंदरी पाल चंतोश यादाव जुंको तेबाई या फिर रेखा देस पांदे तो राइट एंसर हो पर की अधिनता स्विकार नहीं की और अजीवन संगर्ष किया अप्शने महराड़ा परताप उदेशिंग राड़ा सांगा या पिर महराड़ा कुम्बा तो राइट एंसर हो जाएगा महराड़ा परताप जिंग थे ठीक है अगला है कि भारत में गन्ना सबसे अधिक होता है भारत में जो गन्ना है वो सबसे अधि कहां होता है अप्शने बिहार में महराष्ट में उत्तर परदेश में या पिर तमिल्लाडू में तो राइट एंसर हो जाएगा उत्तर परदेश में सरवाती गन्ना का उत्पादन होता है ठीक है अगले सवाल है कि किस गवर्नर जनरल ने अपने को बंगाल का सेर कहा था कौन सा गवर्ना जर्रनल था जो अपने आपको बंगाल का सेर कहता था लाड वेलेजली, लाड करजन वारेन हेस्टिंग सी या फिर लाड कानवाली तो राइट एंसर हो जाएगा लाड वेलेजली ये जो था वो बंगाल का सेर कहता था अपने आपको ठीक है भारत में क्रिसी का प्राचिंतम साक्षे कहां से मिला है अप्शने हडपा से, मेहरगड से, सरायनाहर से या फिर बुर्ज होम से तो राइट एंसर हो जाएगा मेहरगड से अप्शन अबर B अगला है अगला सवाल है कि किसने 1873 में सत्य सोधन समाज की स्थापना की अप्शन है गोपाल किष्टो कोकले, जयोतीबा फुले, शिवनात सास्त्री या फिर उपरोक्त में से कोई नी, तो राइट एंसर हो जाएगा जयोतीबा फुले, ठीक है 1873 में सत्ते सोधन समाज की इन्होंने स्थापना की थी, अगला है इंडियन नेशनल कॉंग्रेस की प्रथम महिला अधेक्ष कौन थी, अप्शन है नेली सेन गुपता या फिर सरोजनी नाइडू, स्रीमती एनी बिसेंट, राजकुमारी अमरित कौर कौन थी, तो देखे इस सवाल का जो राइट एंसर होगा, वो हो जाएगा आपका कौन थी, स्रीमती एनी बिसेंट, ये इंडियन नेशनल कॉंग्रेस की पर्थम महिला अधेक्ष थी, अगला है, पाकिस्तान सब्द की पहली बार प्रयोग किसने किया था, देखे पाकिस्तान सब्द का जो पहली बार प्रयोग था, वो किसके द्वारा किया गया था, ओप्शन है, ओ अजलुक अहक, चौधरी रहमत अली, मुहम्मद अली जिन्ना, किसके दौरा किया गया था, तो चौधरी रहमत अली के दौरा, पाकिस्तान सब्द का पहली बार प्रयोग किया गया था, अगला सवाल है, कि भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्मार किन सहरों के बीच हुआ देखे भारत में जो पहला प्रथम रेल था है लाइन था ठीक है उसका निर्माण किन सहरों के बीच में हुआ था यानि कहां से कहां तक चला था वो तो देखे इसका राइट एंसर हो जाएगा बंबई और थाडे के बीच अगला है महात्मा गांधी इर्विन समझाओता किस वर्ष हुआ था ओप्शन है 1921, 1929, 1931 या फिर 1933 तो राइट एंसर हो जाएगा 1931 में हुआ था गांधी इर्विन समझाओता अगला सावाल दिखेगा भक्ती आंदोलन की शुरुआत भारत की किस छेत्र से हुई उप्शन है उत्तर भारत से दक्षिड भारत से पूरी भारत से या फिर पस्षीमी भारत से कहां से शुरुआत हुई तो दक्षिड भारत से शुरुआत हुई थी आपका भक्ती आंदोलन का अगला सावाल है कि दिल्ली सल्तनात में सबसे लंबी अओधि तक किस वंस का सासन था ओप्शन है किलजी वंस का तुगलक वंस का सयद वंस का या फिर गौरी वंस का कौन से वंस का सासकता सरवाधिक समय तक तो तुगलक वंस का सासकता अगला सवाल है भूराजश वो किदर किसके सासन काल में सर अगला सवाल दिखेगा कि सबसे अधिक सिक्के किस काल में मिले हैं अगला है अशोक की अभिलिक में उसके किस एक मात्र पुत्र की चर्चा की गई है सिंदू और गंगा के वरिहत पर देशों में या फिर इन में से कोई नी तुराई टेंसर हो जाएगा सिंदू और गंगा के वरिहत परदेशों में अस्ति परतिसत इस्तल चेतर जो है वो इसी चेतर में अवस्तित है अगला सवाल है कि राम कृष्लम मिशन के संस्थापक कौन है अप्शन है श्वामी विवेकानन, रविंदर नाथ टेग और देयानन सरस्वती या फिर कवीरदास अगला सवाल है बारत में सती प्रथा को कब परति बन्दित किया अप्शन है भारत में सती प्रथा को प्रती बन्धित किया घ्ये ठीक है भक्ति आंदोलन का आधी पुरुस किसे कहा जाता है किसको कहा जाता है तो राइट एंसर हो जाएगा शंकरा चारे को अगला है अगला है अखंड भारत का संपादन किसके दौरा किया गया देखिए अखंड भारत का जो संपादन था ओप्शन है अप्शने आनन्दमल सुराडा, भावरलाल सराप या फिर जै नरायड व्यास या फिर मतूरदास मार्थूर तो राइट इंसर हो जाएगा जै नरायड व्यास अकंड भारत का समपादन किसके दौरा किया गया तो जै नरायड व्यास के दौरा अगला शवाल है भारत में प्रथम सहायक संधी किस रियासत ने की थी हैदराबाद, लखनव, चिन्नेई या फिर कोलकाता तो राइट इंसर हो जाएगा इसका किस ने किया था भारत में प्रथम जो सहायक संधी था ठीक है ये हैदराबाद किस रियासत ने की थी तो हैदराबाद, अगला है दीज की प्रथम महिला लोगसभाद देख्च का क्या नाम है, अप्शन है सोनिया गांधी, मीरा कुमारी, सुष्मा सोराज या फिर नजमा हेपतुल्ला, तो राइट एंसर हो जाएगा मीरा कुमारी ये दीज की प्रथम महिला लोगसभाद देख्च थी, ठीक है, अगला सवाल देखेंगे हम लोग कि सारे जहां से अच्छा हिंदूस्ता है हमारा के लेखा कौन है, अप्शन है मुहमद इकबाल, भगत सिंग, सर सयद अहमद का या फिर अबुल कलाम अजाद, तो राइट एंसर हो जाएगा, मुहमद इकबाल जो है, ये सारे जहां से अच्छा हिंदूस्ता हमारा के लेख अपना प्रतम उपदेश कहां किया देखिए गौतम बुद्ध जो थे उन्होंने अपना प्रतम उपदेश कहां दिया था अप्शन है उरुवेला में, सारनात में, कुशीनगर में या फिर बोदगाया में कहां दिये थे तो सारनात में महात्मा बुद्ध ने अपने प्रतम उपदेश दिया था ठीक है जैनवा बहुत धर्मों में ऐसा कौन सा दिद्धानत है जिस पर दोनों धर्मों में असहमती है अप्शन है कठोर तपस्या, नेतिकता परबल, सुध आचराण परबल या फिर जाती भेद का खंडन तो राई टेंसर हो जाएगा कठोर तपस्या ठीक है कठोर तपस्या अगला है कि पंचायती राज के सबसे बड़ी संस्था कौन सी है जिला परिसत, ग्रामपंचायत, ग्रामशभा या फिर पंचायत समी तो राई टेंसर हो जाएगा जिला परिसत जो होता है यह पंचायती राज के सबसे बड़ी संस्था होती है नेक्स पहिये का अविशकार किस काल में हुआ option है 9 पाशाड काल, मद्य पाशाड काल, पूरा पाशाड काल या फिर रिवेद काल, किस काल में हुआ था, तो दिखे, पहिए का जो अविस्कार था, ठीके, ये 9 पाशाड काल में हुआ था, अगला सवाल देखेगा, कि हड़पा सब्यता के उत्खनन करता कौन है, option है, दयार राम शानी, next है, सिंदु घाटी सब्यता के लोग किस से अपरीची थे, option है, तामे से, लोहे से, आग से, या फिर किरीशी से, किस से अपरीची थे, तो लोहे से अपरीची थे, सिंदु घाटी सब्यता के लोग, ठीके, next है, सारनात इस्तंब का निर्माड किस ने करवाया, अप्शन है अशोक ने, अकबर ने, बिम्बिसार ने, क्या फिर कलिंग ने, तो राइट एंसर हो जागा, अशोक ने करवाय था सारनात इस्तंब का निर्माड, अगला है वैपार की द्रिष्टी से संसार का सबसे अधिक वैस्तम महासागर कौन सा है, अप्शन है, उत्तरी प्रसांत महासागर, दक्षडी प्रसांत महासागर, अटलांटिक महासागर, या फिर हिंद महासागर, कौन सा है, तो अटलांटिक महासागर, ठीक है, ये जो है, ये संसार क सबसे अधिक वैस्तम महासागर है अगला है जेलम नदी के किनारे बसन अगर कौन सा है अप्शन है श्री नगर लुदियाना पटियाला या फिर अमरित सर कौन सा है तो राइटेंसर जागा स्री नगर अप्शन नमबर ए राइटेंसर जेलम नदी के किनारे बसन अगर कौन सा तो स्रीनगर अगला है विश्व में सरवाधिक रबड का उत्पादन कहा होता है option है कि मलेशिया में किन्या में स्रिलंका में या फिर ब्राजिल में तो राइटेंसर है मलेशिया में सरवाधिक उत्पादन होता है रबड का विश्वपरसीद पिरामिड कहां इसी थे मिस्र में, मयामर में, इंडोनेशिया में या फिर थाइलेंड में तो राइट एंसर हो जाएगा मिस्र में सब्री गिरी बर्योजना का संबंद किस राज्य से है option है कि केरल से, उडिशा से, करनाटक से या फिर बिहार से तो right answer हो जाएगा केरल से सबरीगीरी परियोचना का संबंध केरल से है next है भारत का सागर तटिये लंबाई कितनी है option है 15200 किलोमेटर, 7516 किलोमेटर, 6200 किलोमेटर या फिर 8000 किलोमेटर तो right answer हो जाएगा, 7516 किलोमेटर सागर तटिये लंबाई कितनी है भारत की, तो 7516 किलोमेटर अगला सवाल दिखेगा चीनवा अरुलाचल परदेश की सीमा पर इसी दर्रा कौन सा है option है, योग्याप, दीपाक, चौकान या फिर तंगूप तो right answer हो जाएगा, योग्याप, तीक है ये जो है, वो चीनवा अरुलाचल परदेश की सीमा पर इसी दर्रा है next है, भारत में परमाडू उर्जा के जनक कौन है option है, डॉक्टर राजचारमन्ना, डॉक्टर होमी, जहांगीर भाबा इसका right answer तो यही हो जाएगा, सबको पता होगा भारत में परमाडू उर्जा के जनक कौन है, तो डॉक्टर होमी, जहांगीर भाबा ठीक है, next है डाइनमाइट के अविस्कारक कौन है option है, अलफ्रेड नोबिल, निूटन, प्रिस्टले, या फिर रैक जे तो right answer हो जाएगा, अलफ्रेड नोबिल, यह जो है, यह डाइनमाइट के अविस्कारक है ठीक है किस उच नयाले के मुख्य नयदिस की न्यूक्ति कौन करता है किसी उच नयाले, किसी हाई कोट की मुख्य नयदिस की जो न्यूक्ति होती है, वो कौन करते है option है, राष्टपति, प्रधान मंत्री, उच नयाले के प्रधान नयदिस या फिर उक्त राज्जे का मुख्य मंत्री तो right answer हो जाएगा, इसका राष्टपति ठीक है, किसी भी राज्जे के उच नयाले के जो मुख्य नयदिस होते हैं उसकी नयुक्ति राष्टपति करते है Federation Cup 2024 में, नीरच चोपड़ा ने स्वड पदक जीता इसका ऐयोजन कहां किया गया, option है कि गुवाहाटी में, सिमला में, पटना में, या फिर भूवानेशवार में तो right answer हो जाएगा, option number D, इसका ऐयोजन जो है 82.27 मिटर, ठीक है भाला पिकते हैं, स्वड पदक अपने नाम किया अगला सवाल देखिएगा वन, कान फिल्म मौद सो दोजर चोबीस में भारतिये पवेलियन का उदगाटन किया गया इसका ऐयोजन कहां किया जा रहा है, option है फ्रांस में, कनाडा में, जर्मनी में या फिर आस्टेलिया में, कहां किया जा रहा है इसका ऐयोजन, तो फ्रांस में किया जा रहा है या इसका ऐयोजन, ठीक है एक कौन से नमबर का है, तो 77th अगला है भारत के किस मस्भूर पुटबॉलर ने, अंतरराष्टी पुटबॉल में से सन्यास लेने की घोशला की है option है, सुनील चेतरी, सहल अब्दुल समद, लालेंग मावियाग रालते, या फिर मनवीर सिंग तो राइट एंसर हो जाएगा, इसका सुनील चेतरी ने, ठीक है बहुत ही जादे इंपोर्टेंट कोश्चन है आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट कोश्चन है एक्जाम में पूछा जाएगा इससे रिलेटेट ठीक है, अगला सवाल है फोन पे ने हाली में किस देश में UPI सेवाओं की सुरुवात की है अप्शन है, नेपाल, पांगलादेश, स्रिलंका या फिर थाइलेंट, कहां सुरुवात की है तो स्रिलंका में सुरुवात की है, ठीक है अगला सवाल है भारती वायू सेनर ने कहां पर एरड्रॉफ सोदेशी मोबाइल होस्पिटल भीष्म क्यूबा का परिक्षड किया अप्शन है, नई दिल्ली, आगरा, जैपूर या फिर पतना, तो राइट एंसर हो जाएगा आगरा में किया, ठीक है अप्शन नमबर बी, अगला सवाल दिखेगा कि हाली में भारत के 85th Grand Master कौन बने है अप्शन है, विदीता गुजराती, गुकेश दी, वशाली, रमेश बाबू या फिर पी, स्याम निखिल, तो राइट एंसर हो जाएगा पी, स्याम निखिल अगला है, किसने अपने अपने पहले चीफ, AI officer के रूप में डेविड सलवा जिनिनीक को निखिया है, ऑप्शन है, टेसला ने, UN ने, नाशा ने या फिर गूगल ने, तो राइट एंसर हो जाएगा, किसने निखिया गया है, तो नाशा निखिया है I hope आपको वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर नहीं हैं, तो सब्सक्राइब करें, थाइंक्यू